नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। हम प्रतिदिन न्यूज बुलेटिन के अंत में अपने दर्शकों से पांच सवाल पूछेंगे। यह सवाल इसी न्यूज से जुड़ा होगा। ऐसे में आपको इन सभी न्यूज को ध्यान से सुनना है और उसका सही सही जवाब देना है। सबसे ज्यादा सही जवाब देने वाले यूजर का नाम हम वीडियो के लास्ट में लेंगे। वहीं अब खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Shardiya Navratri के तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की पूजा। बिहार D.El.Ed का रिजल्ट जारी। अब कॉलेज से गायब रहना भी पड़ेगा महंगा। मुंबई में मजदूरी के लिए जाने वाले बिहारियों की संख्या में आई कमी। ऋतुराज गायकवाड़ और अजिंक्य रहाणे का दिखा जलवा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Shardiya Navratri के तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की पूजा। आज नवरात्र का तीसरा दिन है। ऐसे में आज मां दुर्गा के चंद्रघंटा रूप की पूजा की गई है। कहा जाता है कि मां चंद्रघंटा राक्षसों का वध करने के लिए जानी जाती हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार मां चंद्रघंटा इस संसार में न्याय और अनुशासन स्थापित करती हैं। मालूम हो कि मां चंद्रघंटा मां पार्वती की विवाहित रूप है। भगवान शिव के साथ विवाह के बाद मां ने अपने माथे को अर्धचंद्र से सजाना शुरू किया था, इसलिए उनको चंद्रघंटा कहा जाने लगा। माता के हाथ में धनुष, तीर, तलवार और गदा रहता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मां चंद्रघंटा ने महिषासुर का संहार किया था। तब से मां चंद्रघंटा को असुरों का विनाश और धर्म की रक्षा करने के रूप में माना जाता है। बिहार D.El.Ed का रिजल्ट जारी। Bihar Board के द्वारा D.El.Ed संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2023 का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, जिसे अभ्यर्थी अपने user ID और password के माध्यम से website secondary dot Bihar board online dot com पर जाकर देख सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा में कुल एक लाख उनतालीस हजार एक सौ इकतालीस परीक्षार्थी शामिल हुए थे, जिसमें से एक लाख सत्रह हजार सैंतीस अभ्यर्थियों को सफलता मिली है, यानी कि सौ प्रतिशत में चौरासी दशमलव एक एक प्रतिशत अभ्यर्थी सफल रहे। वहीं बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि अब नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी। मालूम हो कि Bihar Board की ओर से D.El.Ed प्रवेश परीक्षा के नतीजे के साथ कट ऑफ भी जारी कर दी गई है। सीएम आवास से निकल पैदल ही सचिवालय पहुंचे मुख्यमंत्री Nitish kumar. बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar हर रोज की तरह आज भी सचिवालय पहुंचे, लेकिन आज खास बात यह रही कि आज वे सचिवालय पैदल पहुंचे हैं। दरअसल बिहार की राजधानी पटना में बीती रात तेज आंधी और बारिश की वजह से कई जगहों पर पेड़ गिर गए थे, जिसमें से कई पेड़ सचिवालय जाने वाले रास्ते में भी गिरे हुए थे। ऐसे में सुबह होने के बावजूद भी वन विभाग की तरफ से रास्तों से इन पेड़ को हटाया नहीं गया। इसी बीच अब Nitish kumar अपने सीएम आवास से सचिवालय के लिए निकले, उन्हें बीच में सड़क पर पेड़ गिर जाने की वजह से पैदल जाना पड़ा। वहीं सचिवालय पहुंचकर सीएम नीतीश ने अफसरों की हाजिरी का जायजा लिया। वहीं वैसे अफसर जो समय पर दफ्तर नहीं पहुंचे थे, उन पर सीएम नीतीश के द्वारा नाराजगी भी जाहिर की गई है। सामान्य प्रशासन से राज्य कर्मियों को प्रमोशन मिलने की हुई शुरुआत। बीते दिन से बिहार के राज्य कर्मियों को प्रमोशन देने की शुरुआत हो गई है। बता दें कि सबसे पहले प्रमोशन सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से दिया गया है, जिसके तहत विभाग की ओर से दो सूची जारी की गई है, जिसमें से पहली सूची में स्क्रीनिंग समिति की अनुशंसा के आधार पर सात राज्य कर्मियों को उच्च वर्गीय लिपिक के रूप में प्रमोशन दिया गया है, तो वहीं दूसरी सूची के आधार पर दो राज्य कर्मियों को निम्न वर्गीय लिपिक के रूप में प्रमोशन दिया गया है। बता दें कि बेसिक ग्रेड की मूल वरीयता सूची से ही सरकारी कर्मियों को प्रमोशन दिया जाएगा।
वहीं सत्रह फीसदी पदों को सुरक्षित रखते हुए प्रमोशन की सूची में एस सी एस टी का लाभ दिया जाएगा। वहीं उच्चतर पद का कार्यकारी प्रभार देने के लिए पदोन्नति के दूसरे मानकों का भी पालन किया जाएगा। बिहार पुलिस सिपाही भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले में जनता से मिल रही सूचनाएं। एक अक्टूबर को आयोजित हुई बिहार पुलिस सिपाही भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले में ईओयू की गठित तेईस सदस्यीय टीम के द्वारा जांच पड़ताल की जा रही है। इसी कड़ी में अब ईओयू के द्वारा एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया था, जिसकी मदद से ईओयू के द्वारा ज्यादा जानकारी एकत्र की जा रही। मालूम हो कि इस नंबर पर अब तक एक दर्जन से अधिक लोगों के द्वारा फोन किए जा चुके हैं और कई तरह की जानकारी दिए जा रहे हैं। वहीं अब ईओयू की टीम के द्वारा जल्द ही गिरफ्तार लोगों में से कुछ को रिमांड पर लेकर पूछताछ करने की तैयारी की जा रही है। इधर बिहार राज्य सिपाही परिषद की तरफ से एक इंस्पेक्टर रैंक के पदाधिकारी को जांच में हर तरह का सहयोग प्रदान करने के लिए नोडल पदाधिकारी नियुक्त किया गया है। समस्तीपुर से मुंबई तक Durga puja स्पेशल ट्रेन का परिचालन। रेलवे की ओर से Durga puja को लेकर स्पेशल ट्रेन के परिचालन की घोषणा की गई है। बता दें कि यह फैसला रेलवे की ओर से यात्रियों की भीड़ को देखते हुए लिया गया है। मालूम हो कि रेलवे की ओर से जिस स्पेशल ट्रेन के परिचालन की घोषणा की गई है वह मुजफ्फरपुर, हाजीपुर, पाटलिपुत्र, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन, प्रयागराज छिवकी के रास्ते समस्तीपुर और लोकमान्य तिलक टर्मिनस के बीच गाड़ी संख्या शून्य एक शून्य चार तीन और शून्य एक शून्य चार चार Lokmanya Tilak Samastipur Lokmanya Tilak superfast special Puja special train है, जो लोकमान्य तिलक टर्मिनस से उन्नीस अक्टूबर 2023 से 30 नवंबर 2023 तक सप्ताह के प्रत्येक गुरुवार को और समस्तीपुर से 20 अक्टूबर 2023 से 1 दिसंबर 2023 तक सप्ताह के प्रत्येक शुक्रवार को चलाई जाएगी। अब कॉलेज से गायब रहना भी पड़ेगा महंगा। बिहार के शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाया जा सके इसके लिए शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक की ओर से कई फरमान जारी किए जा रहे हैं, जिसमें उन्होंने एक यह भी फरमान जारी किया था कि बिना सूचना दिए स्कूल से गायब रहने वाले छात्रों के नाम को काट दिए जाएंगे। वहीं अब यह फरमान सभी विश्वविद्यालयों को भी भेज दिया गया है, जिसके तहत विश्वविद्यालयों को कहा गया है कि बिना वाजिब कारण से कोई विद्यार्थी अगर लगातार तीन दिनों तक कक्षा में अनुपस्थित रहते हैं तो उन्हें नोटिस भेजा जाए और उसके बाद भी अगर छात्रों के द्वारा संतोषजनक जवाब नहीं दिया जाता है तो उनके नाम को काट दिया जाए, साथ ही उनका पंजीकरण रद्द करने की भी कार्रवाई की जाए। इस संबंध में सभी विश्वविद्यालयों के कुल सचिव को पत्र भेज दिया गया है। ट्रक पर लोड शराब की बड़ी खेप बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। ऐसे में इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई कोशिश की जा रही, लेकिन इसका कुछ खास असर देखने को नहीं मिल रहा। बता दें कि ताजा मामला बिहार के अरवल के एनएच एक सौ उनतालीस का है, जहां अरवल पुलिस अधीक्षक मोहम्मद कासिम के निर्देश पर अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी राजीव रंजन अरवल के नेतृत्व में अरवल पुलिस के द्वारा चलाए गए जाँच अभियान के दौरान एक छह चक्का ट्रक, जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर डी एल एक एल ए जे पाँच चार शून्य छह था, उसमें दो सौ चालीस कार्टन विदेशी शराब बरामद किया गया है, जिसमें कुल दो हज़ार तिहत्तर।
दशमलव छह लीटर विदेशी शराब उपलब्ध थी। इस दौरान पुलिस के द्वारा चालक और उपचालक की गिरफ्तारी भी की गई है, जिसकी पहचान मंजीत कुमार और अक्षय के रूप में की गई है। मुंबई में मजदूरी के लिए जाने वाले बिहारियों की संख्या में आई कमी। मुंबई में इन्वेस्टर समिट में शामिल होने पहुंचे बिहार के उद्योग मंत्री समीर महासेठ के द्वारा यह जानकारी देते हुए बताया गया है कि देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में रोजगार के सिलसिले में आने वाले बिहार के लोगों की संख्या में कमी आई है और 15 लाख से अधिक लोगों के द्वारा राज्य में ही रहकर रोजगार करने के लिए रजिस्ट्रेशन कराया गया है। उन्होंने कहा कि कामकाज के लिए बिहार से पहले यहाँ काफी लोग आते थे, लेकिन कोरोना महामारी के बाद इनकी संख्या में कमी आई है। बिहार सरकार की ओर से रोजगार के लिए जो पोर्टल लॉन्च किया गया है उसमें अब तक पंद्रह लाख उनतीस हजार लोगों ने खुद को विभिन्न रोजगारों के लिए रोस्टर किया है और उसमें अब तक पंद्रह लाख उनतीस हजार लोगों के द्वारा खुद को विभिन्न रोजगारों के लिए रजिस्टर किया है और उनकी उम्र पैंतीस वर्ष से कम है। बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के प्रतिनिधि मंडल ने की नियमावली में संशोधन की मांग। बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष रघुवंश प्रसाद सिंह एवं महासचिव शत्रुघ्न प्रसाद सिंह पूर्व सांसद ने बीते दिन माध्यमिक शिक्षा के निदेशक से मुलाकात कर नियमावली में संशोधन की मांग की है। उन्होंने कहा कि स्थानीय निकाय द्वारा नियुक्त शिक्षकों की बार बार परीक्षा लेने का कोई औचित्य नहीं है, क्योंकि बिना परीक्षा के पूर्व में भी प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षकों का सरकारीकरण हुआ है। साथ ही शिक्षा मित्रा को बिना परीक्षा दिए ही पंचायत शिक्षक बनाया गया है। अन्य राज्यों में भी यथा मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में सेवा अनुभव के आधार पर उन्हें शासकीय शिक्षक घोषित किया गया है, जबकि यहाँ तो उक्त शिक्षक पूर्व में ही दक्षता एवं पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण है। अतः सरकार से मांग की गई है कि बिना सक्षमता परीक्षा लिए ही इन्हें राज्यकर्मी के रूप में सहायक शिक्षक घोषित किया जाए। पूर्व मंत्री रामधनी सिंह के निधन पर सीएम नीतीश ने व्यक्त की गहरी शोक संवेदना। पूर्व मंत्री रामधनी सिंह के निधन पर बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा गहरी शोक संवेदना व्यक्त की गई है। उन्होंने कहा कि वे एक कुशल राजनेता एवं समाज सेवी थे। उन्होंने बिहार सरकार में स्वास्थ्य मंत्री के रूप में अपनी जिम्मेदारी का कुशलतापूर्वक निर्वहन किया था। मुख्यमंत्री Nitish kumar ने कहा कि उनके निधन से राजनीतिक एवं सामाजिक क्षेत्र में अपूरणीय क्षति हुई है। पूर्व मंत्री स्वर्गीय रामधनी सिंह का अंतिम संस्कार राजकीय सम्मान के साथ किया जाएगा। इसके साथ ही सीएम नीतीश ने स्वर्गीय रामधनी सिंह के पुत्र उदय प्रताप सिंह से फोन पर बात कर उन्हें सांत्वना भी दी है। मुख्यमंत्री ने दिवंगत आत्मा की चीर शांति तथा उनके परिजनों को दुख की इस घड़ी में धैर्य धारण करने की शक्ति प्रदान करने की ईश्वर से प्रार्थना की है। चारा घोटाला में लालू यादव को मिली राहत। चारा घोटाले मामले में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की जमानत को चुनौती देने वाली सीबीआई की अर्जी पर होने वाली सुनवाई को सुप्रीम कोर्ट की ओर से टाल दिया गया है। वहीं अब इस मामले पर अगली सुनवाई कब होगी, इसको लेकर कोर्ट की ओर से कोई तारीख तय नहीं की गई है। बता दें कि सुनवाई के दौरान लालू यादव के वकील कपिल सिब्बल के द्वारा कोर्ट में दलील देते हुए कहा गया कि याचिकाएं चौदह पंद्रह महीने से दायर की गई है, जबकि लालू यादव पहले ही रिहा हो चुके हैं। इससे पहले भी कपिल सिब्बल के द्वारा कहा गया था कि इस मामले में लालू यादव के द्वारा बयालीस महीने जेल में काटे गए हैं, उनका किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है।
जेडीयू ने RJD एमएलसी सुनील सिंह का उड़ाया मजाक। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के करीबी और राबड़ी देवी के मुंह बोले भाई RJD एमएलसी सुनील सिंह आए दिन सोशल मीडिया पर बिना नाम लिए मुख्यमंत्री Nitish kumar की चुटकी लेते नजर आते हैं। इसी कड़ी में अब उन्होंने एक बार फिर से बिना नाम लिए Nitish kumar की चुटकी ली है, लेकिन इस बार मुख्यमंत्री Nitish kumar की पार्टी जेडीयू की ओर से RJD एमएलसी सुनील सिंह पर करारा हमला बोला गया है। दरअसल सुनील सिंह के द्वारा पोस्ट कर लिखा गया है कि महागठबंधन के उत्कृष्ट अव्वल एवं वर्ष 2023 में संसद रत्न से पुरस्कृत राज्यसभा के माननीय सांसद को गोईठा के राग से जीभ खींचने वाले भाई साहब के पैतृक गांव में उनके मनोबल को बढ़ाने के उद्देश्य से जो साहब जी हैं न वो जाने वाले हैं। सुनील सिंह ने आगे लिखा है कि रिश्ता क्या कहलाता है बूझो तो जाने, कभी नीम नीम, कभी कभी शहद शहद, कभी कभी नरम नरम, कभी सख्त सख्त। जिस पर जेडीयू के प्रदेश महासचिव निखिल मंडल के द्वारा प्रतिक्रिया देते हुए पोस्ट कर लिखा गया है कि जितना बड़ा टावर है उससे भी बड़ा यहाँ एक अगलगौना रहता है, बूझो तो जाने। बिहार विधान परिषद में डॉक्टर राजवर्धन आजाद ने लिया एमएलसी पद की शपथ। आज यानी कि मंगलवार को बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर राजवर्धन आजाद को विधान परिषद के सभापति देवेश चंद्र ठाकुर के द्वारा शपथ दिलाते हुए बिहार विधान परिषद का सदस्य बनाया गया है। बता दें कि इस दौरान शपथ ग्रहण समारोह में बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar, बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव, वित्त मंत्री विजय चौधरी समेत कई अन्य नेता मौजूद। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा विधान परिषद की सदस्यता से त्याग पत्र दिए जाने के बाद से राज्यपाल कोटे से मनोनीत विधान परिषद सदस्य की एक सीट खाली थी। उस पर अब बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री भागवत झा आजाद के बेटे और बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar के करीबी कहे जाने वाले प्रोफेसर राज्यवर्धन आजाद को मनोनीत किया गया है। ऋतुराज गायकवाड़ और अजिंक्य रहाणे का दिखा जलवा। Syed Mushtaq Ali T twenty tournament में मौजूदा चैंपियन में मुंबई ने बीते दिन हरियाणा को आठ विकेट से करारी शिकस्त देकर अपने अभियान की शानदार शुरुआत की गई है। बता दें कि बीते दिन हुए इस मैच में हरियाणा ने मुंबई के सामने 148 रन का लक्ष्य रखा था, जिसका पीछा करते हुए अजिंक्य रहाणे की तिरालीस गेंद पर खेली गई नाबाद छिहत्तर रन की पारी से मुंबई ने तेरह गेंद शेष रहते ही अपने लक्ष्य को हासिल कर लिया। बता दें कि रहाणे ने अपनी पारी में चार चौके और तीन छक्के लगाए। वहीं मोहाली में खेले गए एक अन्य मैच में ऋतुराज गायकवाड़ के द्वारा चालीस गेंद पर खेली गई बेरासी रन की पारी की मदद से महाराष्ट्र ने बंगाल को आठ विकेट से हराया। बता दें कि ऋतुराज गायकवाड़ के द्वारा बाईस गेंद पर नौ चौके और पांच छक्के लगाते हुए अपना अर्धशतक पूरा किया गया। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, बिहार में राज्य कर्मियों को प्रमोशन मिलने की शुरुआत किस विभाग से हुई है? ऑप्शन ए सामान्य प्रशासन विभाग, ऑप्शन बी स्वास्थ्य विभाग, ऑप्शन सी शिक्षा विभाग, ऑप्शन डी खेल विभाग। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सामान्य प्रशासन विभाग। अगला सवाल, बिहार पुलिस सिपाही भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले में ईओयू की गठित टीम में कितने सदस्य हैं? ऑप्शन ए तेईस, ऑप्शन बी पच्चीस, ऑप्शन सी बीस, ऑप्शन डी इक्कीस।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए तेईस। अगला सवाल, Bihar Board के अध्यक्ष कौन है? Option A Manoj Ahuja, option B Atul Prasad, option C Brijraj Sharma, option D Anand Kishore. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी आनंद किशोर। अगला सवाल, नवरात्र के तीसरे दिन मां दुर्गा के किस रूप की पूजा की जाती है? Option A Chandraghanta, option B Kalratri, option C Brahmacharini, option D Siddhidatri. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चंद्रघंटा। अगला सवाल, बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर राजवर्धन आजाद के पिता का क्या नाम है? Option A Nitish Kumar, option B Bhagwat Jha Azad, option C Upendra Kushwaha, option D Chandrashekhar Azad. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी भागवत झा आजाद। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोहम्मद सकीर हुसैन, मनीष सिंह, गोनर शर्मा, सुदुल्ला पलवी, सिद्धार्थ कुमार, विकास, राकेश कुमार, रवि अंश कुमार, सलोनी यादव, रंजीत मिश्रा, अनवर करीम खान, राम सेवक यादव, अमरजीत, राजकिशोर महतो, संजीव कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में Durga puja को लेकर क्या क्या तैयारियां की जा रही हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।